असलाम अलेकूम मेरी यूटूब की फैमिली आप लोग कैसे बताना अलहमदलिल्ला मैं बहुत अच्छी तो आज में नहीं रेसिपी देने आ लिए आप लोग को तो आज हम लोग बनाने वाले आलू के पत्ती की वड़ी यह भी यह सिजन इसा पत्तियों का इसको में अच्छ बड़े पत्ते जादे बड़े बड़े पत्ते निहां आविया रुख जा गिरा देगी है इदा सामान यह वड़ी बनाएंगे हम लोग और यह आदा किलो आटा है चैने काट्या और इसको हम लोग अभी यह सब मसाला दाल के बैटर रेडी करेंगे जो वड़ी में लगाने कि रहेंगे पत्ते में लगाने के रहेंगे वड़ी के लिए कि मसाला है हमारा कि यह घंध मसाला है घरम मसाला धनिगी वुक्किये हल्दी नमक है और PCV कि हरी मिर्ची और यह इमली का पानी है कि सक चानकर में अच्छे से इसमें डालूंगी है और यह हमारा सुका खोबरा सुखा खबरा दो चम्मच है जादा ने लिघु दो इज़ लिए दो घम अधि और इसको भी हम लोग बेटरेडी करेंगे इस अब डाल करूं फिर उसके बाद मैं बताती इस बैटर दालने के बाद में वही है सब करने के बाद में सबसे पहले जाएगा यह सब मसाले जो हमने निकाल के रखे इसके अंदर इसके हम दोग चम्मच की मदस से सब जगे फैला देंगे मिक्स कर देंगे अच्छे से मिक्स करेंगे फिर बाद में अपने फिसाब से पानी ज्यादा घड़ भी ने रखेंगे हम लोग और ज्यादा पतला भी ने करेंगे नॉर्मल रखेंगे यह थोड़ा थोड़ा पानी दाल कर हम लोग मिक्स कर रहे हैं और इसके साथ ही में हम लोग खोबरा भी दाल देंगे फिसावा खोब रहे हैं कि यह फास से बहुत मुश्कील है बड़ी बताना बना कर में कोशिश करूंगी कि बनाओ पानी जाएगा हमारा अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से बैटर रेडी करके फिर में आपको बताती हूं यह इमिली का पानी है थोड़ा थोड़ा करके दालेंगे इसको मैंने चन्नी की मदर से चान लिए इमिली को पुरा इसको मिक्स करेंगे इसको चम्मच के मदर से और इसको फेट लिए बेटर रिडी हो गया है ज्यादा पतला भी नहीं आप घड़ भी है थोड़ा इसी छोड़ देंगे धाग कर नदा स्वील्ड के बाद में फिर हम लोग प्ते हें procent अची पत्टे निकालका रखें इसलिटńskop कि इसलिट के लगाएंगे च्छ से लगाएंगे यह उस Land करेंगे हैं परुछे Вас आड़ से लगाएंगे इसको अफोल्ड करेंगे ठीक है मैं बताती हूं आपको कोशिश करूंगे बताने की पर मुझे नहीं लगता है कि में दोनों हाथ बीजी करते ना तो एक हाथ से मोबाईल कैसा पकड़ूंगी देखते हैं इसको कोशिश करूंगे आपको बताने की परी तरीके से क्या दूर ओ हो गया है अभी इसको हम लोग ने से प्लिक्व में पत्ते को रख्यू अब इस पे हम लोग है थोड़ा थोड़ा करके कि अज्सरा डालने की पोश्चिक करेंगे मैं एक बता दूगे अब को फिर उसके बाद में पुरा होने के बाद में बताऊंगे आपको क्योंकि की एक हासे मुबाइल पकड़ी हो तो इस मुश्कील होता है कि यह से इसा करना है अगर यह चम हाब मुबाइल पकड़ने का नहीं रहता नहीं तो में हाथ से ही करी होती ही पुरा कि यह इसा करना है इस पे और पत्ता में रखोंगी कि मेरे पत्ते नहीं बहुत छोटे-छोटे कि इसके लिए में एक और पत्ता रखोंगे इसके अपड़ आए यह ऐसा करना है इसके बद में फोल्ड करना इधर से इसके अपर एक एक करके अपर यह एसा इसके फोल्ड करके फिसके योग पर से थोड़ा इसा बेसंग कर थोड़ा लगा देंगे कि इससर रेड़ी करेंगे अपर इधर एक साइक में रखेंगे क्या हो आना अब या चाई चाई पीती तो गभी फिर वैसे हम लोग एक कि करके बनाएंगे फिर मैं आपको बताती पुरा होने के बाद में यह देखिए फाइनली मैंने यह सब लगा कर इसको रख दियू अभी टोप रखेंगे टोप के ओपर एक कपड़ा बांदेंगे लोग चनी में भी करते हैं चनी रखते फिर उसमें में को नहीं में को नहीं मतलब सब के अपने अपना तरीका है यह मेरी नानी ऐसा करती थी जो मैं आपको सब क्या करना है भी बाद में यह देखिए ऐसा साफ कपड़ा इसके बाहन देना है इसमें मैंने आदा टोप पानी ले लिए ऐसा बानना है केरिफूली से नीचे से गैस चालू रहेगा तो गैस अभी तक मैंने चालू नहीं कियो यह आपको रेडी करके बता दियो अब इस टेक्नोलेजी सब चीज़ किया गई है एक अपड़ा उपड़ ले लेंगे हैं हम लोग क्या आग ना लगे बहुत हुआ कि यह देखिए हैं कि सहीं से वेसा है लगेगा निया को गैस भी हमां चाल तो यह पानी गरम होने देंगे फिर इसमें एक-एक करके यह जो हमने बना इसमें दालेंगे ऐसा एक-एक करके दर बिचाएंगे ओके बिचाने के बाद आपको बताती हूं यह देखिए मैंने ऐसा रखती हूं इसके उपर आना अच्छा लग रहा है ना गावटी स्टाइल आई बंबई में तो लोग क्या-क्या रखते चन्नी रखते हैं रखते है अनले वे ऐसा कुछ ने, मैं उसको घलत नहीं बोल रही वह उनका तरीका है ये मेरा और मेरे पास अभी चन्नी नहीं है फिलाल इसके लिए ने नानी करती थी में अब भी यादे नानी को करते हैं देखे थी हम लोग ने ताई होई नानी के श्टाइल में कि चलो फिर मिलते इसको भाप लगने के बाद में तो इसको अच्छे से कवर अप करना है यह से हम राप कवर अपो गया है कि यह भाप में पकेगी है कि यह देखो मैंने धक्कन हटा दी कि ऐसा हुआ है इसको मुचूही मार के देखेंगे पकाई के नहीं पकाई पक गया है पक गया भी इसको निकाल देंगे प्लेट में कि अब करके निकाल देंगे आराम से गरह में दो कि इसे एक इक करके निकाल देंगे क्यांके के भाप लग रही हाथ पर मैं बताती हुआ आपको पुरा निकाल कर यह देखेंगे है इसा में अब अब हुआ है कि सबके श्टाइल अपना अपना बनाने का अलग-अलग तरीका है मैं ये तरीके से बनाती हूं और बनाई हूं और आपको बता है पसंद करना लाइक करना सब्सक्राइब करना ज्यादा से जादा सपोर्ट प्लीज यह देखो मैंने मीडियम साइज का ना काट लिए हूँ है सा देखो दिख रहा होगा ना जैसा काट लेना है फिर बाद में इसको फ्राइ कर देंगा भी हम लोग अब बताना रैसेपी सब मेरी कैसी लगती है आप लोग को यह मैंने कड़ई में तेल रख दियू अब यह कड़ई में हम लोग यह काटके रखी दी मैंने इसको फ्राइ करेंगे बताती मैं आप लोग को कैसा फ्राइ करते हैं कि यह मतलब जो साइस के हमने काटे के छोटे-छोटे साइस एक्चिल में बड़े होते क्योंकि पत्ते मेरे छोटे थे न इसके लिए कि मीडियम हम लोग गैस रखेंगे गरम होने के लिए सिर्मेने फास्ट पर रखी थी तावर दू आनावया की कच्चा ही खा रही है एसा तरलानी है मेने अभी तक कि उसको उसको इसा ही पसंदार है इस भाफ वाला ठीके खा मं पीनी करेगा तो बोलना आनावया कि अभी हम लोग इसमें छोड़ेंगे तीन चार तीन चार करके इसां चोड़ेंगे कर आँ है कि आए अधी पर ना यह चुने जो है ना है कि अपर फड़ फड़ उड़ता है कि थोड़ा सा कड़क होने के यह रखेंगे हो जाएगा उसके बाद में हम लोग इसको निकालेंगे ऐसा ही करना ज्यादा भी पकाना नहीं है अल्रेडी के पख चुका ऐसे उसको डिफ्राइ करना है बस हारुक जानाबया दे रहे हैं कि मैं जब भी कूझ भी काम करने लगूं कि आपना बनाओं बरतन दोने पट वेक लिएड़ मेर खाना आप्या चालोई रहता है यह वो यह वो चाल रहता है यह छाई यह त गेसा फ्राइं करना है हम को ठीक है कि यह देखें अभी कि हमारा ऐसा रेडी होगया है निकाल दियू मेने अब इसको बगार देंगे हम लोग जो तेल था ना जिसमें फ्राइड हम आगे अब बगार देंगे और आप डेट तेस्से के टेस्ट आएगा थोड़ा उसमें बगार देने के पर थोड़ा अच्छा लगईगा तो टेस्ट अच्छा आएगा कि सब सब लोग का अलग होगा मैं थोड़ा अलग तरीके से बनाई हूँ कि सब लोग ऐसे ही और वाल यह शायद मेरे ख़ल से इस्टीम करने के बाद में टेरिक बगार देते होंगी करते हैं लोग कुछ पुछ ऐसे भी यह चोटे अच्छे लोग अच्छे से खा सकते हैं और थोड़ा यह उसको अच्छा पकने देंगे कच्छा पन हट जाएगा उसको और यह जीरा दाल देंगे दालने के बाद में इसमें हम लोग असर बगार चोड़ाएगे यह बगार हम लोग ने छोड़ दी नहीं है खुछ बहुत अच्छी आ रही इसकी अब दस मिलेट इसको थोड़ा असी धाग देंगे को पाइनली एट लेडि हो गया कहने के लिए यह दो तिन दी भी रहे गा तो खराब तो बताना मेरी रेसीपी कैसी बनी और आप लोग को कैसी लगी ठीक है फिर मिल दें नेक्स्ट ब्लॉग में नेक्स्ट रेसीपी के साथ में जब तक के लिए अलाह आफेज